Team Aarohan वापस आ गई है United Nations Series की दूसरी इंस्टॉलमेंट लेकर। आज के इस वीडियो में हम फिर से कवर करेंगे United Nation से जुड़े हुए 15 वेरी इंपॉर्टेंट questions. लेकिन हमेशा की तरह उससे पहले आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत है आप सबका Aarohan में। बिना समय गंवाए शुरू करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 1 टू 15 कहाँ है? पार्ट 1 में है, राइट। क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 कहता है संयुक्त राष्ट्र संघ का इक्यावनवां संस्थापक देश बना। इनमें से जो ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से कौन सा देश है जो संयुक्त राष्ट्र संघ का फिफ्टी वन कंट्री बना, फाउंडर कंट्री, संस्थापक देश। ठीक है, ऑप्शन है हमारे पास मॉन्टेनेग्रो, टवालू, पोलैंड और स्विट्जरलैंड। तो इनमें से आंसर कौन सा है? इनमें से आंसर है option C. C option C मतलब पोलैंड। पोलैंड जो है वो फिफ्टी वन कंट्री बना, इक्यावनवां देश बना, संयुक्त राष्ट्र संघ का संस्थापक देश बना कौन? पोलैंड। इक्यावनवां देश पोलैंड बना। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 क्या बोल रहा है? संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य देश नहीं है। मतलब इन जो चारों ऑप्शन है उनमें से कौन सा देश है जो स्थायी सदस्य देश नहीं है? किसका? संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का। संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का स्थायी देश नहीं है। ठीक है, स्थायी देश नहीं है, सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर नहीं है। कौन नहीं है? ये ऑप्शंस में से देखना है हमको। ऑप्शन क्या है हमारे पास? ऑप्शन ए है रूस, option B France, option C चीन और ऑप्शन डी जापान। तो इसका आंसर है option D, option D Japan. Japan जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य देश नहीं है। कौन नहीं है? जापान। बाकी ये जो तीनों कंट्री है ये इनके स्थायी सदस्य देश हैं, इसके संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का। अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य देश हैं, मतलब ये पूछ रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के सिक्योरिटी काउंसिल में सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य देश हैं। जैसे कि हमने आपने पिछले क्वेश्चन में ही देखा अभी कि तीन देश तो वहां से हमको पता चल गया, तो मतलब ये है कि वो तीन से ज़्यादा ही होंगे। यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन ए है 5, ऑप्शन बी है 7, ऑप्शन सी है 9 और ऑप्शन डी है 11। और आंसर है ऑप्शन ए 5। पांच कंट्रीज हैं, पांच कंट्रीज हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के सिक्योरिटी काउंसिल में, सुरक्षा परिषद में, जो कि परमानेंट मेंबर्स हैं, स्थायी सदस्य हैं, वो हैं ये पांच। पांच कंट्रीज जो है वो परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर हैं। कौन कौन से वो देश हैं? वो है China, France, Russia, Great Britain और यूएसए।
ठीक है, ये पांचों कंट्री है जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्य देश हैं। कौन कौन से हैं? चाइना, फ्रांस, रशिया, ब्रिटेन या यूनाइटेड किंगडम और USA. Next question number 19, संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य देश हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य देश हैं ये हमसे पूछना चाह रहा है। ऑप्शन दिया हुआ है हमारे पास, ऑप्शन ए है 10, option B 12, option C 15 and option D 17। संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी देश हैं, अस्थायी मेंबरशिप कितने देशों को मिली हुई है संयुक्त राष्ट्र संघ के सिक्योरिटी काउंसिल में, United Nation के सिक्योरिटी काउंसिल में? तो इसका जवाब है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए मतलब टेन कंट्रीज, दस कंट्री को संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में अस्थायी मेंबरशिप मिली हुई है और पांच जो कंट्री है वो परमानेंट मेंबर्स हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के सिक्योरिटी काउंसिल के। Question number twenty, question number twenty, संयुक्त राष्ट्र संघ के अधिकार पत्र पर हस्ताक्षर हुए, कौन सी डेट पे अधिकार पत्र पर हस्ताक्षर हुए ये हमसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए 26 अप्रैल 1945, ऑप्शन बी 26 मई 1945, ऑप्शन सी 26 जून 1945 और ऑप्शन डी 26 जुलाई 1945। ठीक है, तो इनमें से आंसर है हमारे पास आंसर सी, आंसर है सी 26 जून 1945। इस डेट पर 26 जून 1945 पे संयुक्त राष्ट्र संघ के अधिकार पत्र पर सिग्नेचर हुए। कौन सी डेट पे? 26 जून 1945 पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21, संयुक्त राष्ट्र संघ का एक प्रमुख अंग नहीं है। तो उनमें से ये जो ऑप्शन दिए हुए उनमें से एक प्रमुख अंग कौन सा नहीं है, आपको ये बताना है। ऑप्शन है हमारे पास सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, महासभा और विश्व व्यापार संगठन। तो इसका आंसर है आंसर डी, विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन है वो प्रमुख अंग नहीं है किसका? संयुक्त राष्ट्र संघ का। बाकी ये तीन इनके प्रमुख अंग हैं, किनके? संयुक्त राष्ट्र संघ के। विश्व व्यापार संगठन प्रमुख अंग नहीं है संयुक्त राष्ट्र संघ का। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा आंसर डी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22, सामान्य तौर से संयुक्त राष्ट्र के महासचिव का कार्यकाल होता है। संयुक्त राष्ट्र के जो महासचिव होते हैं उनका जो उनका जो टेन्योर होता है, उनका जो वर्क टेन्योर होता है, कितने साल के लिए उनको नियुक्त किया जाता है वो पूछा जा रहा है हमसे। ऑप्शन देखते हैं। Option A three years, option B four year, option C five years and option D six years. तो इसका आंसर है हमारे पास C, option C. Option C मतलब फाइव ईयर्स, पाँच सालों के लिए संयुक्त राष्ट्र के महासचिव का कार्यकाल होता है। ठीक है, कितना होता है? पाँच साल होता है।
Moving on to next question, question number 23, संयुक्त राष्ट्र ने आर्थिक अधिकार पत्र कब स्वीकार किया? संयुक्त राष्ट्र संघ ने आर्थिक अधिकार पत्र कब स्वीकार किया? डेट पूछा जा रहा है हमसे। ऑप्शंस देखते हैं, दिसंबर 1970, दिसंबर 1972, दिसंबर 1974 और दिसंबर 1976। इनमें से कौन सा है जिस डेट पे, जिस मंथ पे संयुक्त राष्ट्र ने आर्थिक अधिकार पत्र स्वीकार किया था? इसका आंसर है सी, सी मतलब दिसंबर 1974। दिसंबर 1974 को संयुक्त राष्ट्र ने अधिकार पत्र स्वीकार किया था। क्वेश्चन नंबर 24, संयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष नोबेल का शांति पुरस्कार जीता? नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज शांति का पुरस्कार, जो दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है नोबेल प्राइज, इसके ऊपर भी हम एक बहुत ही अच्छा वीडियो जल्दी से बनाने वाले हैं, आप लोग उसको ज़रूर देखिएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ ने, संयुक्त राष्ट्र संघ एक संस्था है, आपको पता है कि नोबेल प्राइज़ जो है संस्था या फिर व्यक्ति या फिर व्यक्तियों को दिया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ को भी एक बार नोबेल का शांति पुरस्कार मिला था, तो वो पूछा गया है कौन से सन में मिला था, किस वर्ष जीता था। ऑप्शंस है हमारे पास 2000, ऑप्शन बी कहता है 2001, ऑप्शन सी 2003 एंड ऑप्शन डी से 2005। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी मतलब 2001। 2001 को संयुक्त राष्ट्र ने नोबेल का पीस प्राइज विन किया था, नोबेल का पीस पुरस्कार, शांति का पुरस्कार जीता था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव, ऑप्शन देखते हैं, Ban Ki Moon, option B Kofi Annan, option C Antonio Guterres, option D Dag Hammarskjold. It's option C Antonio Guterres. Antonio Guterres ये अभी संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैं। कौन है? एंटोनियो गुटारेस। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। ये सवाल भी हमारे पिछले सवाल से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 26 में पूछा जा रहा है संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव किस देश से है, मतलब कौन है अभी वर्तमान महासचिव। दो अक्टूबर 2018 तक लेटेस्ट अपडेट जो है उसके हिसाब से कौन है हमारे वर्तमान महासचिव संयुक्त राष्ट्र संघ के, वो है एंटोनियो गुटारेस। तो एंटोनियो गुटारेस किस देश से है ये पूछा जा रहा है इसमें। ठीक है, अगर ये इनके चेंज होने के बाद पूछा जाएगा तो कंट्री चेंज हो जाएगी, आपको वो चीज़ ध्यान रख के इसका आंसर करना है। तो ये इस आज की डेट में इस क्वेश्चन के लिए आंसर रहेगा। उसके पहले अपन देखते हैं ऑप्शंस। ऑप्शंस क्या है, लंदन, बी अर्जेंटीना, सी पुर्तगाल और डी फ्रांस।
तो इसका आंसर है आंसर सी पुर्तगाल। एंटोनियो गुटारेस जो वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं वो पुर्तगाल से आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? मतलब यूनाइटेड नेशंस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, कौन सी डेट पे सेलिब्रेट किया जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है हमारे पास, option A twenty fourth September, option B twenty fourth October, option C twenty fourth November and option D twenty fourth December. इसका जवाब तो आपको पता होगा। इसी डेट पे यूनाइटेड नेशंस डे पर ही हमने पहला वीडियो पब्लिश किया था हमारी इस सीरीज़ का, और वो है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी मतलब 24 अक्टूबर। 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशंस डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, moving on to our next question, question number 28, संयुक्त राष्ट्र संघ के एकमात्र महासचिव जिनका देहांत उनके कार्यकाल में हुआ, मतलब वो जब डेजिग्नेटेड थे अपने पोस्ट पे, जब काम कर रहे थे यूनाइटेड नेशंस के लिए, उस ड्यूरेशन में ही उनकी मृत्यु हो गई, तो वो कौन थे ये पूछा जा रहा है हमसे। ऑप्शंस है हमारे पास Trygve Lie, Kofi Annan, U Thant and Dag Hammarskjold. तो इसका आंसर है option D Dag Hammarskjold. Dag Hammarskjold हैं जिनका ये एकमात्र ऐसे महासचिव हैं जिनकी डेथ, उनकी जिनकी देहांत उनके कार्यकाल में ही हुई थी। संयुक्त राष्ट्र संघ के एकमात्र महासचिव डैग हैमरशोल्ड जो अपने कार्यकाल में ही जिनका देहांत हो गया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा प्रमुख अंग उन्नीस सौ चौरानवे से कार्यरत नहीं है? संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा प्रमुख अंग उन्नीस सौ चौरानवे से कार्यरत नहीं है? ऑप्शन दिया हुआ है हमारे पास, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, बी सचिवालय, सी महासभा या फिर डी प्रन्यास परिषद। तो इसका आंसर है आंसर डी प्रन्यास परिषद। पर प्रन्यास परिषद जो है वो 1994 से कार्यरत नहीं है। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक प्रमुख अंग है लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे से वो कार्यरत नहीं है। कौन सा अंग? प्रन्यास परिषद जो है वो कार्यरत नहीं है। ठीक है, चलते हैं आज के हमारे इस वीडियो के अंतिम सवाल में, क्वेश्चन नंबर 30, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है कितने साल का होता है ये पूछा जा रहा है हमसे। ऑप्शंस है हमारे पास, ऑप्शन ए एक साल, ऑप्शन बी दो साल, ऑप्शन सी तीन साल और ऑप्शन डी पाँच साल। तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, एक साल, वन ईयर, ठीक है, वन ईयर, वन ईयर का टेन्योर होता है संयुक्त राष्ट्र के महासभा के अध्यक्ष का। इतने एक साल तक कोई भी व्यक्ति संयुक्त राष्ट्र के महासभा के अध्यक्ष के रूप में काम कर सकता है। United Nations की सीरीज में हमने अभी तक 30 questions कवर कर लिए हैं, 30 questions कवर कर लिए हैं। 15 क्वेश्चन हमारे फर्स्ट पार्ट के वीडियो में और 15 क्वेश्चन हमारे सेकंड पार्ट के वीडियो में। जो तीसरा तीसरा पार्ट और आने वाला है उसमें जो questions होंगे उनको मिला करके ये पूरी सीरीज कंप्लीट हो जाएगी और United Nation से जुड़ी हुई सारी बातें, सारे questions इस इस सीरीज में पूरा कवर हो जाएगा। आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो please consider subscribing. Thank you for watching. Hope to see you in our next video. Till then take care guys.